हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस फीफा वर्ल्ड कप के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा वेल्स वर्सेस इंग्लैंड के बीच। मैच का वेन्यू होगा neutral Qatar and kick off होगा रात में 12:30 AM पे। अब वेल्स और इंग्लैंड दोनों यूके की कंट्रीज हैं। ये जो मैच है ये वेल्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इनफैक्ट डू और डाई वाला मैच होने वाला है। वहीं इंग्लैंड के लिए भी इंपॉर्टेंट मैच है, ऐसा नहीं है उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर इंग्लैंड एक ड्रॉ भी करा लेता है नेक्स्ट राउंड में अपनी जगह कंफर्म कर लेगी। लेकिन वेल्स को इस मैच में हर हाल में इंग्लैंड को हराना है। दूसरा उनको ये प्ले करना है जो दूसरा मैच है ईरान वर्सेस यूएसए वाला, वो रिजल्ट भी उनके फेवर में चले जाए अगर वेल्स को नेक्स्ट राउंड में अपनी, अपनी जगह बनानी है। तो वेल्स के लिए डू और डाई मैच है। वहीं इंग्लैंड भी इस मैच को जीत के टॉप में फिनिश करके चाहेगी कि वो नेक्स्ट राउंड में अपनी जगह बना ले। तो फिलहाल यहाँ पे अगर दोनों टीम की क्वालिटी की बात की जाए, इंग्लैंड बहुत ज़्यादा ऊपर है एज कंपेयर टू वेल्स अगर स्क्वाड क्वालिटी में नजर डालें तो। फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में जो फेवरेट टीम है वो इंग्लैंड ही होने वाली है। तो अभी हम स्मॉल लीग में इंग्लैंड को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। बाकी आपको फीफा रैंकिंग से भी अंदाजा होगा, फिफ्थ रैंक टीम है इंग्लैंड, जबकि वेल्स 19 है, तो इससे भी आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 5100 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल से। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये ग्रुप। तो इस ग्रुप में अभी इंग्लैंड टॉप में है, दो में अपने एक मैच जीती है, एक ड्रॉ किया है, चार इनके पॉइंट है। वेल्स सबसे बॉटम में है, दो में जीरो विन है, एक ड्रॉ एक लॉस है और सिर्फ एक ही इनका पॉइंट है। बाकी मैंने सिनेरियोज स्टार्टिंग में बता दिए थे, वेल्स को हर हाल में जीतना है, जबकि इंग्लैंड को एक ड्रॉ भी नेक्स्ट राउंड में ऑलमोस्ट उनकी जगह जो है वो सिक्योर करा देगा। वहीं ये मैंने आपको दिखाया है लास्ट दो मैचेस दोनों ही कंट्रीज के। तो इंग्लैंड ने अपने पहले मैच में तो सिक्स टू के मार्जिन से ईरान को बुरी तरह से थ्रेश कर दिया था। साका के दो गोल थे, बेलिंगम, स्टर्लिंग, रैशफोर्ड और ग्रिलिश का सबका एक एक गोल था। वहीं हैरी केन के दो असिस्ट थे, शॉ, स्टर्लिंग, मैगवायर और विल्सन का एक एक असिस्ट था। लेकिन दूसरे मैच में वापस इंग्लैंड वैसी परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दी जैसे वो वर्ल्ड कप से पहले कर रही थी। एक गोललेस बोरिंग ड्रॉ उन्होंने अपने सेकंड मैच में खेला। वहीं वेल्स का पहला मैच एक वन वन ड्रॉ रहा था यूएसए के अगेंस्ट, बेल का एक गोल आया था। दूसरे मैच में वेल्स ने वेल्स को मतलब टू नील के मार्जिन से ईरान ने हरा दिया। ऑल्दो वेल्स अच्छा कर रही थी, लेकिन इनके जो गोलकीपर थे हेनेसी, जब उन्होंने रेड कार्ड खाया उसके बाद ये टेन मैन में ही सिमट गए। उसके बाद ईरान ने उस बात का कैपिटलाइज करते हुए दो गोल स्कोर कर दिए। बाकी मैंने बता दिया इस मैच में फेवरेट इंग्लैंड ही होने वाली है। ऑल्दो डू और डाई है वेल्स के लिए, वो हर हाल में पूरी कोशिश करेंगे मैच निकालने की, बट इंग्लैंड की क्वालिटी इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पे हमें इंग्लैंड को ही बैक करना होगा स्मॉल लीग में।
अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात इंग्लैंड की करते हैं, तो ये फेवरेट है अभी मैं इनके मैक्सिमम, यानी कि मैं सेवन प्लेयर इंग्लैंड के पिक करने वाला हूँ। तो जेम्स मेडिसन इनके लिए अभी भी डाउटफुल है। अब इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। जॉर्डन पिकफर्ड इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे। काइल वॉकर को आज स्टार्ट मिल सकता है, ऐसे रूमर्स आ रहे हैं ट्रिपियर वाले प्लेस में, बिकॉज ये इंजरी से कमबैक कर रहे हैं। इसके अलावा स्टोन्स, मैक्वायर और शॉ, ये चार इनके डिफेंडर होने वाले हैं। फिलहाल वेल्स आपने देखा होगा थोड़ा सा अटैकिंग वाइज स्ट्रगल कर रही है, कहीं ना कहीं गैरत बेल पे ओवरली डिपेंडेंट है और थोड़ा बहुत कीफर मूर पे है। उसके अलावा मुझे बहुत ज़्यादा अटैकिंग थ्रेट वेल्स प्रोड्यूस करते हुए दिखाई नहीं दे रही है। तो आई थिंक इस मैच में इंग्लैंड की क्लीन शीट का अच्छा चांस है। तो अभी मैं इनके मैक्सिमम डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। फिलहाल मैं इंग्लैंड के चारों के चारों डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। दूसरा ये पोजीशन बेस्ड फुटबॉल भी खेलते हैं। अगर आपको किसी एक को ड्रॉप करना है तो मे बी वॉकर को कर सकते हैं, बिकॉज ये इंजरी से कमबैक करे, मिनर से श्योर नहीं है। लेकिन वॉकर मेरे अकॉर्डिंग मैनचेस्टर सिटी से ज़्यादा बेटर यहाँ पे इंग्लैंड के लिए खेलते हैं। ये राइट बैक पोजीशन से असिस्ट भी कर सकते हैं, डिफेंसिव भी अच्छे हैं। स्टोन्स मैगवायर दोनों हेडेड गोल लगा सकते हैं और मैगवायर तो बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में भी चल रहे हैं इस टूर्नामेंट में, डिफेंसिव वाइज भी। और शॉ भी मेरे अकॉर्डिंग इनके डिफेंस में one of the best player है, अटैकिंग पोटेंशियल भी बहुत अच्छा है, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। तो फिलहाल मैंने अभी के लिए चारों के चारों डिफेंडर पिक किए हैं। राइस आपको बिना गोल असिस्ट वही बीस पच्चीस सेव पॉइंट दे सकते हैं, डिफेंसिव पॉइंट देंगे। फिलहाल अभी मैंने पिक तो नहीं किया। अगर आप लो स्कोरिंग मैच फैंसी कर रहे हैं और आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, राइस मिडफील्ड में एक ऑप्शन होंगे। अभी मैंने पिक नहीं किया, लेकिन आप कंसीडर जरूर कर सकते हैं। अब रूमर्स क्या आ रहे हैं आज, हेंडरसन को स्टार्ट मिलने वाला है बेलिंगम वाले प्लेस में। अगर ऐसा होता है ना, मेरे अकॉर्डिंग ये एक ब्रेव मूव नहीं होगा अगर इनके मैनेजर गैरेथ साउथगेट की बात की जाए, और वो कहीं ना कहीं ऐसे ही हैं, वो क्या करते हैं, जो प्लेयर यंग प्लेयर उन पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट उतना नहीं दिखाते। उनका मानना है कि यहाँ पे सीनियर हेंडरसन अच्छे हो सकते हैं, बट आई फील कि बेलिंगम को मौका मिलना चाहिए। फिलहाल हेंडरसन को भी स्टार्ट मिलता है, मैं पिक नहीं करूंगा। मिनट्स भी अच्छी होनी है, कोई बहुत ज़्यादा इन्होंने खास परफॉर्मेंस भी नहीं किया। मिडफील्ड में साका खेले तो मस्ट पिक है, क्योंकि कहीं कहीं मैं पढ़ रहा था कि साका के प्लेस में फोडन को भी मिल सकता है मौका, बट अगर साका स्टार्ट करते मस्ट पिक है, one of the best player है आई थिंक करंटली इंग्लैंड के, इन फॉर्म भी है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहेंगे। ऑलरेडी इस टूर्नामेंट में दो गोल स्कोर कर चुके हैं पहले ही मैच में। इसके अलावा केन मस्ट पिक है, इनके टेलिस्मैन है, पहले मैच में दो असिस्ट है, दूसरे मैच में उतना इंपैक्ट नहीं डाल पाए, बट स्टिल केन सबसे बड़े प्लेयर माने जाते हैं इंग्लैंड के, वर्ल्ड बेस्ट अटैकर में काउंट होते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, पेनल्टी टेकर भी यही है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। अभी के लिए मैं स्टर्लिंग को ही पिक कर रहा हूँ, ऑल्दो पिछला मैच अच्छा नहीं किया, बट मोस्टली जब भी स्टर्लिंग इंग्लैंड के लिए खेलते हैं अच्छा करते हैं। मैं इंग्लैंड नेशनल टीम में इनको काफी ट्रस्ट भी करता हूँ, इस वजह से मैंने स्टर्लिंग को पिक किया है। इन्होंने भी पहले मैच में एक गोल स्कोर किया था। अब मेसन माउंट गोल असिस्ट है, ठीक है, बिना गोल असिस्ट ये बहुत ज्यादा पॉइंट इंग्लैंड में नहीं दे रहे हैं और सब्स्टिट्यूट भी हो सकते हैं। अभी मैंने पिक नहीं किया, आपको माउंट भी पिक करना है तो मे बी वॉकर हटा के डिफेंस से आप मेसन माउंट को पिक कर सकते हैं मिडफील्ड सेक्शन में। फिलहाल अभी के लिए मैंने माउंट को पिक नहीं किया। इन केस साका के प्लेस में अगर फोडन स्टार्ट करते ना, फिर बहुत टफ हो जाएगा टीम क्रिएट कर पाना, फिर आपको किसी एक बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा, बिकॉज केन, स्टर्लिंग, फोडन तीनों फॉरवर्ड सेक्शन में, साथ ही गैरेथ बेल भी फॉरवर्ड सेक्शन में जो वेल्स के बेस्ट प्लेयर है, और कीफर मूर को तो खैर हम फिर सोचेंगे भी नहीं लेना, लेकिन वो भी फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। इन केस फोडन स्टार्ट करे या तो हमें स्टर्लिंग ड्रॉप करके पिक करना पड़ेगा, या मे भी हो सकता है हमें बेल ड्रॉप करके फोडन को पिक करना पड़े। तो ज्यादा बेटर यही होगा कि फिल फोडन इस मैच में हमारे लिए स्टार्ट ही ना करे। तो ये इंग्लैंड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी ये मैंने इंग्लैंड के इस वर्ल्ड कप के स्टेट लिखे अभी तक के, आप ये स्टेट देख लीजिए, धीरे धीरे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं जो हमारा आज का अपोनेंट है वेल्स की। तो वेल्स के लिए इनके गोलकीपर तो लास्ट मैच में थे वेन हेनेसी, इस मैच में सस्पेंडेड है। तो यहाँ पे वेल्स के लिए जो इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर है वार्ड, जो लेस्टर सिटी के गोलकीपर है, आज वो इनके गोलकीपर होंगे। आई थिंक ये ज्यादा टेस्ट होंगे बिकॉज इंग्लैंड ज्यादा अटैक करेगी, तो गोलकीपर मैं वार्ड को ही पिक करके चल रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलते हैं मैफम, रोडन और डेविस इनके तीन सेंटर बैक, इसके अलावा रॉबर्ट्स और निको विलियम्स इनके दो विंग बैक्स होने वाले हैं। और ये पांचों प्लेयर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। फिलहाल मेरी टीम का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बना था ना, मैं इन पांच में एक को भी अभी के लिए पिक नहीं कर पाया बिकॉज मैं चार डिफेंडर ले आ रहा हूँ और मिडफील्ड से भी एक आध मेरे को कंपलसरी प्लेयर वेल्स के लेने पड़ रहे हैं स्पॉट की वजह से। इस वजह से मैं अभी के लिए किसी भी डिफेंडर के साथ नहीं गया हूँ। और इस टूर्नामेंट में स्टार्टिंग दो मैचेस में वैसे कोई भी वेल्स का डिफेंडर ज्यादा कंसिस्टेंट भी नजर नहीं आया, बट अभी भी किसी के साथ जाना है, मेरी number one choice Ben Davies ही रहेंगे। I think one of the best defender है वेल्स के, टॉटनम के प्लेयर हैं, डिफेंसिव भी अच्छे हैं, हेडर में भी अच्छे और अटैकिंग रन्स भी थोड़े बहुत बनाते हैं। वैसे निको विलियम्स पे भी बहुत भरोसा था, लेकिन दोनों मैचेस में बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है। रॉबर्ट्स भी ठीक ठाक है, लेकिन लास्ट मैच में सिक्सटी मिनट से पहले ही सब्स्टिट्यूट हो गए थे, तो इनके मिनट्स एश्योर नहीं है। बट स्टिल किसी के साथ जाना है, मे बी आप डेविस वर्सेस निको विलियम्स में अपने अकॉर्डिंग कॉल ले लेना। फिलहाल मैं वेल्स का एक भी डिफेंडर पिक करके नहीं गया हूँ। मिडफील्ड में मैं एम्पडू को पिक करूंगा जो डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, टैकलिंग इंटरसेप्शन के आई थिंक अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, बहुत ज्यादा ऑप्शंस भी नहीं थे तो मैं ईथन एम्पडू को पिक करके गया हूं। अभी मैंने एरन रैमसी को भी पिक किया है। अगर हैरी विल्सन खेलते हैं, ऐसा हो सकता है मैं हैरी विल्सन को ऊपर प्रीफर करूं रैमसी के, बिकॉज ऑफ रैमसी उतने मुझे अप टू द मार्क अपने बेस्ट में नजर नहीं आ रहे जैसे आज से दो तीन ईयर पहले हुआ करते थे वेल्स के लिए। अब ये बहुत ज्यादा गोल असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन नहीं दे रहे हैं, ऑल्दो ये बड़ा मैच है, बड़ा प्लेयर अच्छा कर सकता है, कभी कभी कॉर्नर की फ्री किक लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो अभी मिडफील्ड में ज्यादा ऑप्शन भी नहीं थे, इस वजह से मैंने एम्पडू के अलॉन्गसाइड रैमसी को भी पिक किया है। बाकी डैन जेम्स भी मिडफील्ड सेक्शन में मिलेंगे, लेकिन बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, बिना गोल असिस्ट के ज्यादा पॉइंट देंगे भी नहीं, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ। ऑल्दो काउंटर अटैक में गोल वगैरह स्कोर कर सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा ट्रस्ट नहीं है, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। कीफर मूर और गैरेथ बेल दोनों आपको फॉरवर्ड सेक्शन में मिलेंगे। मूर अच्छे दिखे हैं, लेकिन मेरी पहली प्रेफरेंस बेल्स के लिए बेल ही रहेंगे। बेल्स बेल जो है वेल्स के टेलिस्मैन है, पेनाल्टी टेकर है, फ्री किक भी लेंगे। और आई थिंक अगर यहाँ पे वेल्स को कुछ ना कुछ अच्छा रिजल्ट निकालना है तो बेल से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन होने वाली है, तो फिलहाल मैं गैरेथ बेल को श्योरली पिक करके चल रहा हूँ।
इन केस आप बड़े रिस्क टेकर हैं, आपको लग रहा है वेल्स इक्वली फाइट देगी या किसी कोई बड़ा रिस्क टेकर ये सोच रहा है वेल्स ये मैच निकाल लेगी, तो आप इन दोनों को पिक कर सकते हैं। उस केस में आप चाहे तो फिर अपोनेंट से स्टर्लिंग को ड्रॉप करके मूर, बेल और वहां से हैरी केन के साथ जा सकते हैं, बट फिलहाल मैं सिर्फ बेल को पिक करके गया हूं। तो ये वेल्स की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी अभी जो एक गोल हुआ है वो बेल ने स्कोर किया है वेल्स का। फिलहाल जो मेरी इस मैच की prediction है, मैं एक टू नील इंग्लैंड या एक टू वन इंग्लैंड विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग जो फेवरेट टीम है वो इंग्लैंड ही होने वाली है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने डेनी वार्ड लिए हैं जो वेल्स के हैं। मैंने चार इंग्लैंड के डिफेंडर पिक कर लिए, शॉ, मैगवायर, वॉकर और स्टोन्स। मिडफील्ड में मैंने साका लिए, केन लिए, स्टर्लिंग लिए और मैंने यहाँ रैमसी, एम्पडो और गैरेथ बेल को पिक किया है। इन केस आपको अगर बेलिंगम खेलते हुए दिखाई देते हैं तो मे बी आप वॉकर वाली प्लेस में मिडफील्ड में बेलिंगम ले सकते हैं या माउंट पे पढ़ लेना है उनके साथ जा सकते हैं। बाकी अभी के लिए कैप्टनसी में केन को ही दे रहा हूँ, लेकिन अगर आप साका को कैप्टन करके केन वाइस कैप्टन करते हैं ये भी एक अच्छी स्ट्रेटेजी रह सकती है, बट ज़्यादा सेफ रहेगा आप केन पे ही ट्रस्ट कीजिए। तो फिलहाल मेरे कैप्टन केन है। वाइस कैप्टनसी अगर साका खेले सेफ ऑप्शन ये रहेंगे। पंट टेकर है आप स्टर्लिंग को दे सकते हैं। किसी को लग रहा है एक लो स्कोरिंग वन वन टू टू दोनों जगह से स्कोर आएगा, ऐसा टाइप का मैच होगा, तो आप बेल को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।